हेलो दोस्तो अन्नु की रेस्पी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे छोले मसाले आप इसी मतर के छोले समोसे या ब्रेड़ चॉप या कोई भी सब्जी में डाल सकते हैं यह हमने 4 टेबल स्पून की करीब जीरा ले लिया है यह कुछ सूखी लाल मिर्च 15 या 20 आप अपने हिसाब से ले सकते हैं यह हमने आधी कटोरी सूखी धनिया ले लिया है यह 3 टेबल स्पून की करीब गोल मिर्च तो चलिए सबसे पहले कडाई को गरम कर लेते हैं कड़ाई हमारा गरम हो चुका है इसमें डालेंगे हम गोल मिर्च को इसको दो मिनट के लिए भूनेंगे फिर सुखा धनिया दो मिनट इसको भी भूनेंगे फिर लाल मिर्च और जिरा भी डाल देंगे इन सब को अच्छे से चला के भून लेंगे करीबन मैंने सब आठ मिनट इसको भूना है मसाले भून गए हैं अब गैस बंद कर देते हैं अब गैस का फ्लेम आफ कर देते हैं मसाला को ठंडा होने देते हैं अब देख सकते हैं मसाला ठंडा हो गया है अब इसका बारीक पॉडर बना लेते हैं में मिक्सर क्रेंडर में डाल देती हूं मसाले को हमने पीस लिया है मसाले को हमने पीस लिया है कैसी लगी मेरी रेसिपी प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू